हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। फ्रेंड्स, मैं हूं मीनाक्षी और मैं बनाने जा रही हूं तिल की मीठी पूड़ियाँ। देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी टेस्टी और क्रिस्पी लग रही हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। फ्रेंड्स, तिल की पूड़ियाँ बनाने के लिए मैंने ये आधा कप तिल लिए हैं, इनको हल्का सा भून लिया है। तिल को भूनने से तिल की बहुत अच्छी खुशबू आएगी पूड़ियों में। ध्यान रखिए, तिल को ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो तिल कड़वे हो जाएंगे। साथ में मैंने लिया है ये दो चम्मच देसी घी, इसको पिघला लिया है। और ये मैंने शक्कर ली है, एक कप शक्कर है ये फ्रेंड्स। और शक्कर की जगह पे आप चाहें तो चीनी या गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में मैंने ये चार कप आटा लिया है। इतनी सामग्री से हमारी तकरीबन सत्रह अठारह पूड़ियाँ बन जाएंगी। और ये मैंने आधा लीटर गर्म पानी ले लिया है, इसमें शक्कर को डाल देते हैं और शक्कर का घोल तैयार कर लेंगे। और इस घोल से हम अपने आटे को लगाएंगे। ये आटा ले लिया है और इसमें हम अपना ये देसी घी मिला देंगे अच्छे से। देसी घी ज़्यादा नहीं डालना है इसके अंदर, नहीं तो हमारी पूड़ियाँ अच्छे से नहीं बनेंगी। इसे अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें हम भुने हुए तिल भी डाल देंगे। तिल की मात्रा कम या ज़्यादा आप अपने अनुसार कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तिल पसंद है तो ज़्यादा डालिए। अब जो हमने ये शक्कर का घोल तैयार किया था, इससे एक सॉफ्ट डो लगा करके तैयार करेंगे। पानी को धीरे धीरे मिलाएंगे इसके अंदर। ध्यान रखिए, आटा हमें सख्त नहीं गूंदना है, आटा एकदम सॉफ्ट लगाना है, जैसा हम रोटियों का लगाते हैं। अगर हम ज़्यादा सख्त आटा लगाते हैं तो हमारी पूड़ियाँ अच्छे से नहीं बनेंगी, उनके किनारे फट सकते हैं। देखिए, मैंने ये सॉफ्ट एकदम आटा लगा करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है। इसे अच्छे से मसल लेंगे। ध्यान रखिए, गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें आप इसमें, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं रखना है, गुनगुना पानी रखना है हमें। देखिए कितना सॉफ्ट आटा लग करके तैयार हो गया है हमारा। अब एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में मैंने रिफाइंड ऑयल चढ़ा दिया है। आप चाहें तो देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम गर्म होने के लिए रख देते हैं। और मैंने थोड़ा सा रिफाइंड साइड में एक बाउल में ले लिया है, हाथों पे लगा लेते हैं, क्योंकि इसमें मीठा पड़ा है तो ये आटा चकला बेलन पे चिपक सकता है, इसलिए हम रिफाइंड का यूज़ कर रहे हैं साथ में।
और एक मैंने एक पेड़ा तोड़ लिया है आटे का और पूड़ी को हम हल्के हाथ से बेल लेंगे। नॉर्मली जैसे हम पूड़ियों को बेलते हैं। इस पूड़ी को हमें थोड़ा सा मोटा ही बेलना है। जैसे हम नॉर्मली पूड़ियाँ बनाते हैं उससे थोड़ा सा हम इसे मोटा रखेंगे। अगर हम बहुत ज़्यादा पतला बेल देंगे इसे तो पूड़ी सख्त होने हो सकती है। इस तरीके से मैं कुछ पूड़ियों को बेल लेती हूँ। और जो कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी थी, कढ़ाई गर्म हो चुकी है। देखिए इस पूड़ी को मैंने कितना मोटा बेला है, आप देख सकते हैं। तो हाई फ्लेम पर मैंने कढ़ाई को गर्म किया है। जब मैं पूड़ी डालूँगी तो उसे मीडियम कर लूँगी। हमें आँच को बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं रखना है और लो भी नहीं रखना है। मीडियम हाई फ्लेम पर ही हम इन पूड़ियों को तलेंगे और करछी से इस तरीके से मारने से ये हल्के से अंदर से पूड़ी फूल करके आ जाएगी। देखिए पूड़ियों का कलर आप अपने अनुसार लाइट ब्राउन रख सकते हैं या थोड़ा सा और इन्हें गोल्डन ब्राउन कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। लेकिन इस पूड़ी को सिकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए इसे पलट पलट कर कई बारी देर तक सेकें ताकि पूड़ी अंदर से सिक जाए। इन पूड़ियों को बनाते टाइम आपको दो तीन बातों का ध्यान रखना है। एक तो जो हमने आटे में घी मिलाया था वो बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। दूसरा, आटे को गुनगुने पानी से ही गूंदना है। और तीसरा, इसमें पूड़ियों को थोड़ा सा आपको मोटा बेलना है और आंच को बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है और ना बहुत ज़्यादा मंदा रखना है, तो हमारी पूड़ियाँ बहुत अच्छी बन करके तैयार होंगी। तो इसी तरीके से देखिए मैंने ये सारी पूड़ियाँ तैयार कर ली हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी क्रिस्पी और कितनी अच्छी एकदम ब्राउन कलर की पूड़ियाँ बनकर के तैयार हो गई हैं। आप इसे चाहें तो नेक्स्ट टाइम में एंजॉय कर सकते हैं या फिर अगर आप कहीं सफ़र पे जा रहे हैं तो इन्हें बना करके ले जा सकते हैं। हमारे यहाँ पर तो ये पूड़ियाँ आम के अचार के साथ खाई जाती हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।